साथियों को मेरा नमस्कार। mk education channel में आपका स्वागत है। आइए साथियों, एटग्रेड abhyash pustika कक्षा आठवीं विषय सामाजिक विज्ञान सत्र 2022-23 की यह अभ्यास पुस्तिका एटग्रेड से संबंधित है। इसमें कुछ नए पाठों को शामिल किया गया है। सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत आज हम पेज नंबर हमारा दिया गया है 174 और पाठ का नाम हमारा है पाठ चार कानूनों की समझ। तो समस्त प्रश्नों के उत्तर हम इस वीडियो में देखेंगे। वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, चैनल को कर लें सब्सक्राइब। कह रहा है पहले नंबर का प्रश्न, अमेरिका में उन्नीस में पारित नागरिक अधिकार कानून में क्या प्रावधान किया गया? उत्तर है, इस कानून के जरिए संयुक्त राज्य अमेरिका में नस्ल, धर्म या राष्ट्रीयता के आधार पर किसी भी तरह के भेदभाव को गैर कानूनी घोषित कर दिया गया। दूसरा प्रश्न है, संसद द्वारा पारित कानून को कौन रद्द कर सकता है? तो अदालत को ऐसा लगता है कि वह कानून संविधान के विरुद्ध है तो वह उसको संशोधन कर सकती है और उसे रद्द कर सकती है। तीसरे नंबर का प्रश्न है, घरेलू हिंसा किसे कहा जाता है? तो उत्तर हो जाएगा, जब परिवार का कोई पुरुष सदस्य घर की किसी औरत के साथ मारपीट करता है, चोट पहुंचाता है या मारपीट अथवा चोट की धमकी देता है तो सामान्यतः इसे घरेलू हिंसा कहा जाता है। चौथा प्रश्न है, घरेलू हिंसा महिला सुरक्षा कानून किस सन से लागू हुआ? तो उत्तर हो जाएगा, घरेलू हिंसा कानून 2005 में महिलाओं की सुरक्षा की भाषा परिभाषा ने घरेलू शब्द की समझ को और अधिक व्यापक बना दिया और यह 2005 में लागू हुआ था। अगला प्रश्न है, हिंसा की शिकार महिलाओं को नए कानूनों से कौन-कौन से दो मुख्य अधिकार प्राप्त हुए? तो इसका उत्तर हो जाएगा, महिलाएं अपने इलाज और अन्य खर्चों के लिए आर्थिक सहायता प्राप्त कर सकती हैं। यह कानून एक साझे मकान में रहने के महिलाओं के अधिकार को मान्यता देता है। फिर है छठवें नंबर का प्रश्न, किसी अलोकप्रिय कानून का विरोध करने के क्या-क्या तरीके हो सकते हैं? तो उत्तर हो जाएगा, किसी अलोकप्रिय कानून का विरोध करने के लिए अदालत की शरण में ले जाया जा सकते हैं, इसमें संशोधन कर सकते हैं, प्रदर्शन, अखबार, मीडिया का सहारा ले सकते हैं। सातवें नंबर का प्रश्न है, लोगों को हिस्सेदारी और उत्साह से जुड़ने का संसद पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो उत्तर हो जाएगा, लोगों की जितनी हिस्सेदारी होगी और जितने उत्साह से वे जुड़ेंगे उतनी ही संसद को अपना काम सही ढंग से करने में मदद मिलेगी। आठवें नंबर का प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रवादी खेमा अंग्रेजों के किन कानूनों का विरोध करता है? तो उत्तर हो जाएगा, भारतीय राष्ट्रवादी खेमा अंग्रेजों द्वारा थोपे जा रहे मनमाने और दमनकारी कानूनों का विरोध व उनकी आलोचना करता है। इस तरह साथियों 175 नंबर के पेज तक समस्त प्रश्नों के उत्तरों को हमने इस पाठ में जाना। आशा है जानकारी पसंद आई होगी। पहली बार आपने इस वीडियो को देखा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, वीडियो को शेयर एवं लाइक जरूर करें। कमेंट्स बॉक्स में आपके सुझाव अवश्य बताएं। धन्यवाद।